जय हिंद। देखिए, ये क्लास है राजनीति का। राजनीति के आपको हम पहला चैप्टर जो था, लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी, लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी किस प्रकार से था, वो सारा कुछ हम आपको बता दिए हुए थे। उसमें एनसीईआरटी बुक से जो भी प्रश्न था उस प्रश्न का उत्तर भी हम करवा दिए हुए थे। आज की इस क्लास में दूसरा पाठ जो सत्ता में साझेदारी की कार्यप्रणाली, जो पाठ का नाम है आपका दूसरा पाठ है राजनीति में, उसको हम आपको बताएंगे। देखिए, सबसे पहले तो आप पाठ क्या है, पाठ का परिचय समझिए। क्या है यहाँ पे कि सत्ता में साझेदारी की कार्यप्रणाली। तो सत्ता, सत्ता के मतलब क्या होता है? सत्ता के मतलब क्या होता है? कुर्सी। सरकार जिस कुर्सी पर बैठती है वो सत्ता। सत्ता के मतलब कि यानी कि एक प्रकार का कुर्सी कहता है ना कि हम कुर्सी, हम जैसे राजनेता वो सत्ता पर पहुंच गया। तो सत्ता जो होता है ना, देश चलाने के लिए सत्ता की ज़रूरत होती है, सत्ता की ज़रूरत होती है। तो ए, तो सत्ता में क्या प्रश्न है? सत्ता में साझेदारी की कार्यप्रणाली। तो सत्ता में साझेदारी बहुत अच्छा। अगर मान लीजिए सत्ता में साझेदारी नहीं रहता, जो सत्ता है ना, मान लीजिए कि नेता कोई हम चुन के भेजे हैं, तो उस नेता जो हम भेजे हैं यानी कि मुख्यमंत्री की कुर्सी पर हर नेता का, हर व्यक्ति का अधिकार होता है, जनता का अधिकार होता है। तो वो जो सत्ता माने जो देश चलाता है उसका कैसा कैसा काम, किस प्रकार से काम करता है, सो इसमें बताना है। देखिए क्या है, शासन व्यवस्था में सत्ता में सभी लोगों की हिस्सेदारी। सत्ता में साझेदारी के मतलब क्या होता है, जो शासन चलाता है ना, वो शासन व्यवस्था में, जैसे नरेंद्र मोदी शासन चला रहा है तो वो अकेले नहीं शासन चला रहा है, समझे, वो हम लोग चुन करके भेजे हैं उसको उस जगह पे, तो वो शासन चला रहा है। तो शासन चलाने के लिए सभी लोगों की हिस्सेदारी होती है। अगर कोई एक लोग चाहेगा कि शासन को हम चला ले, राज्य या देश चला ले, तो नहीं चल सकता है। हर व्यक्ति को, हर व्यक्ति के मंजूरी से, हर व्यक्ति की इच्छा से शासन चलेगा। क्या है, सभी वर्गों के लोगों को समान अधिकारता की किसी भी वर्ग के लोग अपने को अवहेलना न। देखिए, ये सत्ता में साझेदारी बहुत ही अच्छी बात है। अगर सत्ता में साझेदारी नहीं रहता तो फिर सभी वर्ग, मान लीजिए कोई एक नेता रहता और उसी के अधिकार में सारा कुछ रहता, तो फिर वो किसी पर भी माने अत्याचार कर सकता था, अपना मनमानी करता, जो मन होता सो करता। तो ये सत्ता में सभी वर्ग के लोग को समान अधिकार दिया गया है, सभी लोगों को खुल करके जीने का अधिकार दिया गया है, ताकि वो अपने आप को छोटा नहीं समझे। सरकार के तीन अंग होते हैं। सत्ता चलाता कौन है? देखिए नरेंद्र मोदी तो काम करने नहीं आते हैं ना, वो क्या करते हैं, उसके सरकार के तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। ये तीनों मिलकर के ही सरकार चलाते हैं। एक राजनीतिक दल, एक अगला टॉपिक राजनीतिक दल। राजनीतिक दल क्या होते हैं? जैसे बीजेपी, भाजपा, ये सब क्या है, राजनीतिक दल है। जदयू, लोजपा, आप, ये सब क्या है, राजनीतिक दल है। तो राजनीतिक दल क्या होता है? लोगों का एक संगठित समूह होता है। लोगों का क्या होता है, संगठित समूह होता है जो चुनाव लड़ने का काम करती है। जो चुनाव लड़ता है ना, कहता है ना किस माने पार्टी से, किस पार्टी, राजनीतिक दल के मतलब किस पार्टी से हो तुम, तो ये होता है। हमारे देश में बहुत सारा राजनीतिक दल है, ये लिख दिए। gathbandhan की राजनीति, gathbandhan की राजनीति क्या होता है? जब दो या दो से अधिक दल, दो या दो से अधिक दल पार्टी एक साथ मिलकर के सरकार चलाता है ना, तो उसको gathbandhan की राजनीति कहते हैं। समझ गए। अगला है शक्ति। देखिए ये लोकतंत्र में शक्ति का बटक बंटवारा आखिर जरूरत क्यों था? लोकतंत्र में शक्ति शक्ति का बंटवारा करना क्यों जरूरी था? तो अगर मान लीजिए लोकतंत्र में शक्ति का बंटवारा नहीं होता, शक्ति बंटवारा का मतलब कि शक्ति कोनो एक आदमी के हाथ में नहीं, सब आदमी के हाथ में, बहुत सारे आदमी के हाथ। तो अगर बंटवारा नहीं होता तो बहुत दिक्कत होता। कोई एक आदमी के हाथ में पूरा शक्ति रहता और वो अपना मन से कुछ भी कर सकता था, किसी को जेल में रख देता, किसी को कहीं रख देता, किसी को कुछ कर देता। इसीलिए शक्ति का बंटवारा होना बहुत ज़रूरी था। तो यदि बंटवारा नहीं होता तो सत्ता की सारी शक्तियाँ किसी एक व्यक्ति के हाथ में होती और मनमानी करता। बात सही है। अगर मान लीजिए सत्ता के, मान लीजिए अभी नरेंद्र मोदी तन को चाय माई करेगा तो क्या करेंगे हम लोग, उसको हटा सकते हैं ना। हाँ, जनता के हाथ में है, जनता के हाथ में है। कोई भी राजनेता चाय माई नहीं कर सकता है, कोई ये नहीं सोच सकता है कि हमारे अब्बा का चाहे पप्पा के अथी है कुर्सी जो है, सीट जो है, मुख्यमंत्री हम हैं तो हमेशा हम ही रहेंगे, ऐसा नहीं है। हमारा देश भारत जो है लोकतांत्रिक देश है, समझे, लोकतांत्रिक देश है, हम जिसको चाहे उसको नेता बना सकते हैं। तो इसीलिए शक्ति किसी एक व्यक्ति के हाथ में नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि अगर एक व्यक्ति के हाथ में रहेगा तो वो मनमाना कर सकता है, अपने शक्ति का गलत उपयोग कर सकता है। यह बंटवारा सरकार के अंगों में होता है। देखिए बंटवारा जो होता है ना, शक्ति का जो बंटवारा होता है वो क्या होता है, सरकार के जितने अंग होते हैं ना, ये तीन अंग होते हैं सरकार के, विधायिका, न्याय और कार्यपालिका, उसके बीच होता है। देखिए नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था। <clears throat> सत्ता कोई भी सरकार है उस पर एक नियंत्रण अंकुश लगाया जाता है। सत्ता में बंटवारे के कारण सरकार की एक अंग दूसरे पर नियंत्रण रखता है। बात सही है। अगर मान लीजिए क्या है कि सत्ता में बंटवारा है तो ये चलाएगा तीनों, सरकार चलाएगी तो ये तीनों सरकार चलती है। ये इस पर अंकुश, मान लीजिए ये कुछ गलत करेगा तो ये बोलेगा, ये कुछ गलत करेगा तो ये बोलेगा, ये कुछ गलत करेगा तो ये दोनों बोलेगा। तो एक दूसरे पर क्या है कि गलत नहीं करने देता है <clears throat> क्योंकि रिस्पॉन्स रहता है। इसीलिए वो क्या करता है, सत्ता में बंटवारे के कारण सरकार की एक अंग दूसरे पर नियंत्रण रखता है। सत्ता में बंटवारा है ना, इसीलिए सरकार क्या करता है, उसका अंग जो है एक दूसरे पर क्या करता है, नियंत्रण रखता है, जिसे नियंत्रण या संतुलन व्यवस्था कहते हैं। नियंत्रण या संतुलन व्यवस्था कहते हैं। सत्ता का वितरण जो है ना उसके अंगों के बीच होता है। जैसे राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद कार्यपालिका हुआ, राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद क्या होता है, कार्यपालिका। सांसद क्या होता है, विधायिका। सर्वोच्च न्यायालय न्यायपालिका। इनके बीच शक्तियों का विभाजन होता है। आपको पूछा जाएगा सरकार, सरकार के कितने अंग होते हैं, बहुत सारे ऑब्जेक्टिव आएंगे, किनके बीच शक्तियों का बंटवारा होता है, तो कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका। हर अंग एक दूसरे पर अंकुश लगाते हैं। हर अंग एक दूसरे पर माने कि जोर पकड़ बनाए हुए रहते हैं, दबाव बनाए हुए रहते हैं कि आप कभी गलत नहीं कर सकते हैं, अगर गलत कीजिएगा तो फिर देशवासियों को दिक्कतें होंगी। ये दो प्रकार से होती है, एक क्षैतिज वितरण होता है, समझे, जो किसके बीच होता है, कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका के बीच होता है। और एक ऊर्ध्वाधर वितरण होता है जो ग्रामीण स्तर पर देखने को मिलता है। ग्रामीण स्तर पर देखते हैं माने सबका काम बटा हुआ रहता है, कुछ काम मुखिया करता है, कुछ वार्ड करता है, कुछ विधायक, माने ये सब काम बटा हुआ रहता है। तो इसी यही होता है ऊर्ध्वाधर वितरण। सरकार के विभिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा होता है। राज्य स्तर पर बंटवारा जो होता है वो क्या होता है, ऊर्ध्वाधर वितरण और क्षैतिज वितरण। इस प्रकार से ये हो गया। इतना टॉपिक आपको है, इस टॉपिक को आपको क्या करना लेना है कि कंप्लीट कर लेना है। इस टॉपिक को आप कंप्लीट कर लीजिएगा। इसके बाद देखिए थोड़ा ज़्यादा कुछ टॉपिक है ना, एक सप्ताह आपको मिलेगा कंप्लीट करने के लिए। इसके बाद वाला टॉपिक जो है ना हम अगला क्लास में आपको कराएंगे। हो गया, अब इसको नोट कर लीजिएगा, हम हट जाते हैं इसको, इसको आप नोट कर लीजिएगा, समझे, नोट कर लीजिएगा, हो जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद। अब कल देखेंगे अगला क्लास।